Hello everyone, myself Manisha, welcome to MLT Education Point. आज हम पढ़ेंगे डेंगू के बारे में। तो डेंगू को हम dengue virus भी कहते हैं। तो डेंगू क्या है, एक तरह का वायरस है, ठीक है। बात करते हैं DENV यानी कि dengue virus is most common arbo virus, जिसे हम फ्लेवी वायरस भी कहते हैं। अब अर्बो वायरस क्यों कहते हैं, क्योंकि ये क्या है, एक आर्थ्रोपोड वायरस है। आर्थ्रोपोड वायरस मतलब कि ये किसी वेक्टर के द्वारा फैलने वाला। वेक्टर का, वेक्टर क्या काम करता है, यानी कि कोई से भी बीमारी एक पर्सन से दूसरे पर्सन में फैलाता है तो वो क्या कहलाता है, वेक्टर कहलाता है। तो जो भी वायरस वेक्टर के द्वारा फैलता है उसे हम अर्बो वायरस कहते हैं। उसके बाद में also known as break bone fever, इसे हम क्या कहते हैं, ब्रेक बोन फीवर, यानी कि आपके जो है वो जॉइंट जो है वो बहुत ज़्यादा पेन होते हैं, बोन जो है वो बहुत ज़्यादा पेन होती है, ऐसा लगता है मानो बोन टूट रही हो, ठीक है। तो बोन जो है वो बहुत ज़्यादा पेन होती है, तो इसे हम ब्रेक बोन फीवर कहते हैं। उसके बाद में ये डेंगू वायरस जो है किसी वेक्टर के द्वारा फैलता है। वेक्टर यानी कि जैसे कि मच्छर हो गया, तो उस वेक्टर का नाम क्या है, स्प्रेड बाय, यानी कि किसके द्वारा स्प्रेड हो रहा है, किसके द्वारा ये वायरस फैल रहा है, तो उस मच्छर का नाम है एडीज एजिप्टी, ठीक है, एडीज एजिप्टी। उसके बाद में bite repeatedly more than one person, ये मच्छर क्या करता है, यानी कि एक से अधिक पर्सन में बहुत ज़्यादा ये वायरस फैलाता है। कैसे फैलाता है, जैसे कि इसने ये जो मच्छर है एडीज एजिप्टी, इसने किसी इन्फेक्टेड पर्सन को, यानी कि जिसको डेंगू वायरस है उसको काटा, उसके पास में एक और पर्सन बैठा हुआ था, तो इस मच्छर ने इसको काटा, तो इसके इस ब्लड से इसने क्या किया, उस वायरस को उठाया और उस पर्सन की इसमें डाल दिया जिसको कोई इन्फेक्शन नहीं था, तो वो भी ये जो पर्सन है इसको भी अब डेंगू वायरस हो जाएगा। तो ये वेक्टर जो है जब अपनी बॉडी के अंदर जाता है तो ये जाके ये मल्टीप्लिकेशन करता है, इसकी ग्रोथ को बढ़ाता है, इस तरीके से ये जो है बहुत ज़्यादा क्रिटिकल भी हो सकता है। तो can pass D D E N V, D E N V मतलब कि डेंगू वायरस, इसको मैंने शॉर्ट में लिखा है। तो can pass dengue virus to its offspring, offspring यानी कि ये वायरस जो है वो मदर से बच्चे में फैल सकता है, यानी कि प्रेगनेंसी में बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की आवश्यकता होती है। उसके बाद में इंक्यूबेशन पीरियड्स की हम बात करें तो इंक्यूबेशन पीरियड्स यानी कि डेंगू वायरस, यानी कि जब ये आपकी बॉडी के अंदर इंटर हुआ है तो उसके बाद में आपको बाद में धीरे धीरे इसके मल्टीप्लिकेशन के बाद में जो सिम्टम्स दिखने लग जाते हैं, इसे हम कहते हैं इंक्यूबेशन पीरियड। तो नॉर्मली इसका इंक्यूबेशन पीरियड जो होता है वो थ्री टू टेन डेज का होता है। उसमें भी फर्स्ट होता है फेब्राइल फीवर। फेब्राइल फीवर मतलब कि जब ये वायरस का मल्टीप्लिकेशन होने लग गया है तो धीरे धीरे ये क्या होता है, सिम्टम्स देने लग जाता है और इसमें फीवर आपको आने लग जाता है। जो ये फीवर आने तक का इंक्यूबेशन पीरियड्स है जो टू टू फाइव डेज का होता है। उसके बाद में ये कंडीशन बहुत ज़्यादा सीवियर हो जाती है, आपको बहुत ज़्यादा फीवर आने लग जाता है, बहुत तेज फीवर। उसके अलावा और भी सिम्टम्स जो है वो शो होने लग जाते हैं। तो वो होता है फाइव टू टेन डे का इंक्यूबेशन पीरियड होता है, जब कंडीशन जो है वो बहुत ज़्यादा सीवियर हो जाती है। और फेब्राइल फीवर जब टू टू फाइव डेज जब फीवर आना जो है वो स्टार्ट हो जाता है, जब डेंगू वायरस जो है अंदर उसकी मल्टीप्लिकेशन, उसकी ग्रोथ को बढ़ा देता है, फैलने लग जाता है जब आपकी बॉडी के अंदर। उसके बाद में सिम्टम्स क्या दिखते हैं वो हम बात करते हैं सिम्टम्स की। तो इसमें सिम्टम्स जो होता है वो अलग-अलग तरीके के होते हैं, अलग-अलग टाइप्स के होते हैं, जैसे कि dengue fever, dengue haemorrhagic fever, ये डेंगू शॉक सिंड्रोम। तो ये हम आगे पढ़ेंगे। अभी फर्स्ट बात करते हैं डेंगू फीवर की। जब फर्स्ट आपको ये डेंगू वायरस आपकी बॉडी के अंदर आया है, इसने इसकी मल्टीप्लिकेशन चालू कर दी है, बढ़ना चालू कर दिया है, आपको नॉर्मली जो है वो माइल्ड सिम्टम्स, थोड़े थोड़े से सिम्टम्स जो है वो दिखने लग जाते हैं। तो आपको हाई फीवर आने लग जाएगा। उसके बाद में मैक्यूलो पॉपुलर रैशेस यानी कि लाल लाल चकते आपकी स्किन के ऊपर जो है वो रेड रेडनेस आपको दिखने लग जाएगी, छोटे छोटे से रेडनेस चकते जिसे हम बोलते हैं वो हो जाएंगे। हेडेक होने लग जाएगा, मसल्स एंड जॉइंट पेन होने लग जाएंगे। वैसे भी आपने पढ़ा है अभी कि ब्रेक बोन फीवर इसे कहते हैं, यानी कि आपको ऐसा लगता है जैसे मानो आपकी बोन टूट रही हो, तो यानी कि बोन में बहुत ज़्यादा पेन होता है, तो मसल्स और जॉइंट पेन हो सकता है। Retro orbital pain, retro orbital pain यानी कि आपके आँख का जो आसपास का एरिया है, ये यहाँ पे नीचे ऊपर इस तरीके से ये इतना गोल गोल यहाँ पे आपको दर्द होने लग जाएगा, नोजिया हो सकता है, वोमिटिंग हो सकता है। हाँ, ये डेंगू वायरस जो है ये विद इन आवर्स में बहुत ज़्यादा क्रिटिकल भी हो सकता है। वैसे तो ये कॉमन वायरस है, मोस्ट कॉमन वायरस है, नॉर्मली देखने को मिल ही जाता है, बट कंडीशन क्रिटिकल होने के बाद में इसको, ये जो है वो बहुत हाई हो सकता है, जिसमें कि डेंगू हीमोरेजिक फीवर जिसकी हम अब बात करेंगे। जब कंडीशन क्रिटिकल हो जाती है तो उसे हम कहते हैं डेंगू हीमोरेजिक फीवर, यानी कि फीवर जो होता है वो बढ़ता जाता है और सिम्टम्स जो होते हैं हमें और ज़्यादा दिखने लग जाते हैं, जैसे कि कंटिन्यूस फीवर जो होता है वो आता रहता है। उसके बाद में थ्रोम्बोसाइटोपिनिया। अब थ्रोम्बोसाइटोपिनिया क्या होता है, तो थ्रोम्बो मतलब होता है प्लेटलेट, थ्रोम्बो मतलब होता है प्लेटलेट और साइट मतलब होता है सेल और पीनिया मतलब की होता है डिक्रीज, यानी कि जो प्लेटलेट सेल है हमारी, ठीक है, जैसे डब्ल्यू बी सी हो गया, आर बी सी हो गया, ठीक है, तो प्लेटलेट क्या होती है इसमें डिक्रीज होने लग जाती है, उस कंडीशन को हम कहते हैं थ्रोम्बोसाइटोपिनिया। तो इसमें प्लेटलेट जो होती है वो बहुत कम हो जाती है, जैसे कि एक लाख से कम हो जाती है तो उसे हम थ्रोम्बोसाइटोपिनिया कहते हैं। बट डेंगू की कंडीशन जैसे ही बढ़ती जाती है, अगर बहुत क्रिटिकल कंडीशन होती जा रही है तो उस कंडीशन में प्लेटलेट जो होती है हमारी दस हज़ार पंद्रह हज़ार ऐसी भी रह जाती है, तो उस कंडीशन में हमको प्लेटलेट जो है वो चढ़ानी पड़ती है। उसके बाद में होता है ब्लीडिंग फ्रॉम स्किन, माउथ और नोज।
तो <clears throat> प्लेटलेट का काम क्या होता है, ब्लड को क्लोट करना। तो जैसे कि हमारी बॉडी के अंदर अगर जैसे कि ब्लड कहीं बाहर, कहीं से बाहर निकल रहा है, जैसे कि निडल इंजरी हो गई है, वहाँ से ब्लड निकल रहा है, तो इस कंडीशन में क्या होता है कि ब्लड का क्लोट नहीं बनता है और वो ब्लड जो है वो फ्लो होता रहता है। तो प्लेटलेट कम होने के कारण इंटरनली ब्लीडिंग होने लग जाती है। तो ये स्किन से भी ब्लीडिंग होने लग जाती है, इंटरनली ब्लीडिंग हो रही है, यानी कि वेन के थ्रू जो होता है आपको वो रैशेस दिखने लग जाते हैं, जैसे कि तो स्किन से ब्लीड होने, ब्लीडिंग होने लग जाती है, माउथ से होने लग जाती है, ठीक है, वॉमिटिंग होती है तो उसके अंदर भी ब्लड निकलने लग जाता है, ठीक है। <clears throat> उसके बाद में नोज से ब्लड निकलने लग जाता है, इंटेस्टाइनल के थ्रू भी निकलने लग जाता है। उसके बाद में हम बात करते हैं जैसे कि आपने कोई कैन्यूला लगाया है, सिरिंज लगाई है, तो उस समय क्या होता है कि अगर प्लेटलेट कम हो गई है तो वो ब्लड जो होता है वो फ्लो होता रहता है, क्लोट नहीं हो पाता है। ये तो हो गया हमारा डेंगू हीमोरेजिक फीवर। हीमोरेजिक वैसे भी नाम से समझ में आ रहा है कि ब्लड से रिलेटेड है, ठीक है। तो उसके बाद में सेकंड है डेंगू शॉक सिंड्रोम। अगर ये कंडीशन जो होती है वो बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो जाती है, उसका बुखार जो होता है वो कम नहीं हो रहा है, आठ से दस दिन हो गए हैं, ये सारे सिम्टम्स यानी कि डेंगू हीमोरेजिक फीवर के सारे सिम्टम्स आपको दिख रहे हैं। कंटिन्यूसली फीवर आ रहा है, प्लेटलेट बहुत ज़्यादा कम होती जा रही है, ब्लीडिंग होने लग जाती है, तो उसे हम कहते हैं डेंगू शॉक सिंड्रोम। ये सारे सिम्टम्स आपको शो हो रहे हैं, उसके बाद में आपको ये वाले सिम्टम्स दिखने लग जाते हैं तो वो कहता है, कहलाता है डेंगू शॉक सिंड्रोम, यानी कि कंडीशन जो है वो बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो जाई हो गई है, सिवियर हो गई है। तो all D H F criteria present, यानी कि डेंगू हीमोरेजिक फीवर के क्राइटेरिया जो है ये पूरा अगर प्रेजेंट है, ये सारे सिम्टम्स आपको दिखाई दे रहे हैं और उसके बाद में आपको ये वाले सिम्टम्स दिख रहे हैं, जैसे कि पल्स जो होती है वो वीक होती जाती है क्योंकि ब्लड का फ्लो जो होता है वो हमारा हार्ट के थ्रू होता है। तो क्या होता है कि ये ब्लड का फ्लो जो हो रहा है, जैसे कि स्किन ब्लीडिंग होने लग जाती है अगर सब तरीके से, तो पल्स जो होती है वो क्या होने लग जाती है, वीक होने लग जाती है, जिससे कि हार्ट अटैक के चांसेस जो है वो बढ़ जाते हैं। उसके बाद में presence of cold and clammy skin, यानी कि आपके हाथ पैर जो होते हैं वो ठंडे पड़ जाते हैं, स्किन जो है वो चिपचिपी होने लग जाती है इस कंडीशन में। उसके बाद में हाइपोटेंशन, यानी कि ब्लड प्रेशर जो है वो भी कम होने लग जाता है, पल्स प्रेशर कम होने लग जाता है, less than twenty M M H G के करीबन हो जाता है। तो ये कंडीशन हो जाती है डेंगू में। अगर जब बहुत ज़्यादा सिवियर कंडीशन हो जाती है तो उसमें हम लेबोरेटरी डायग्नोसिस में कैसे हम डिटेक्ट कर सकते हैं कि इसको डेंगू प्रेजेंट है या एब्सेंट है। तो एक टेस्ट होता है N S one antigen, N S one antigen detect N S one antigen in serum. अगर डेंगू का एंटीजन आपके सीरम में प्रेजेंट है तो उसके द्वारा यानी एन एस वन एंटीजन के द्वारा हम डिटेक्ट कर सकते हैं कि हाँ इसको डेंगू पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो ये एन एस वन एंटीजन जो है हम one to five days fever, आपको अगर पाँच एक से <clears throat> मतलब कि पाँच दिन हो गए हैं, पाँच दिन तक फीवर आ रहा है, तो उस कंडीशन में हम N S one antigen test करवाते हैं तो पॉजिटिव आ सकता है। अगर पाँच दिन बाद अगर हम टेस्ट करवाते हैं, अगर पाँच दिन बाद भी आपको फीवर कंटिन्यूस है तो हमें आईजीएम एंटीबॉडी टेस्ट होता है, वो टेस्ट करवाना चाहिए, जिससे हमें ये डिटेक्ट हो सकता है कि हाँ आपके अंदर <clears throat> ये एंटीबॉडी प्रेजेंट है या नहीं, सॉरी <clears throat> एंटीबॉडी प्रेजेंट है या नहीं। यानी कि जैसे कि हमारी बॉडी में कोई एंटीजन इंटर होता है तो उसके अगेंस्ट हमारी बॉडी एंटीबॉडी बनाती है, तो ये आईजीएम एंटीबॉडी बनती है इस डेंगू एंटीजन के अगेंस्ट, तो ये एंटीबॉडी हम डिटेक्ट कर सकते हैं आफ्टर फाइव डेज, ठीक है। इन सीरम में सीरम लेते हैं इसमें, यानी कि पाँच दिन से पहले अगर डिटेक्ट कर रहे हैं तो एन एस वन एंटीजन करना है, पाँच दिन के बाद में आईजीएम एंटीबॉडी। अगर ट्रीटमेंट की बात करें तो पेशेंट की कंडीशन जो है अगर बहुत ज़्यादा सीवियर होती जा रही है तो उस कंडीशन में आपको प्लेटलेट चढ़ानी पड़ेगी पेशेंट को। और अगर नेचुरली बात करें तो पपीते का पत्ते का रस जो है वो पिला सकते हैं। Thank you.